भारत में अभी कौनसी दवाई कोरोना वाइरस के लिए सोधी गई है और भारत में कोरोना पर कौनसी ट्रेटमेंट चल रही है चलिए देखते हैं इस वीडियो में डॉक्तर प्रकाश केश्वानी चेपूर के स्वाई मानसिंग उस्पिटल में काम करते हैं उन्होंने निउस 24 में बताया कि लोपीनावेर और राइटोनावेर 200 और 250 अमजी दिन में दो बार जो HIV-AIDS की ट्रीटमेंट के लिए दिया जाता है उसके अलावा और सेल्टा माईवेर जो स्वाईन फ्लू में इस्तेमाल की जाती है और क्लोरोक्विन जो मेलेरिया की ट्रीटमेंट में दिया जाता है यह कॉंबिनेशन डॉक्टर प्रकाश केश्वानी और उनके साथी डॉक्टर ने बनाया है जिससे बाट से आट दिन में कोरोना वाइरस के जीन प्रेशन ठीक हो चुके है और एसा नहीं है कि यह दवाई उन्होंने इस्तेमाल करकर नया प्रयोग किया है क्योंकि लोपिनावेर और राइटनावेर का ट्रायल 18 जन्वरी 2020 से जीन फरवरी 2020 जीन यन तान होस्पिटल उहन सहर में चल रहा था मतलब इसकी दवाई चैना में ही सोधी गई थी लेकिन किसी को पता नहीं चल रहा था बाद में चैपूर के डॉक्टर प्रकाष केश्वनी ने भी यह दवाई का सजेशन दिया फिर भी कोई इसे मानने के लिए तयार नहीं है इसका स्क्रिंशोट आप देख सकते हैं यह आर्टिकल न्यू एंगलेंड जर्नल ओफ मेडिशन में है जिसका लिंक आप दिस्क्रि 2020 को हिंदुस्तान टैम्स आर्टिकल में है मतलब वह दवाई भी प्रकाष केश्वनी ने पहली बार यूज किया है यसा नहीं है डोनाल्ड ट्रम्प ने भी 21 मार्च को हाइड्रो ओक्सी क्लोरोक्विन और एंजी थ्रोमाइसिन दवाई का सजेशन किया था लेकिन उसके ब दवाई डोक्टर की सला के बगेर नाले तुरंत बाद ही इस दवाई पर सभी जगर रोक लगा दी गई थी और उसके बाद इंडिया में भी यह सभी दवाई पर कोरोना वाइरस की ट्रीटमेंट पर यूज करने से रोक लगा दी गई है और आज के अपडेट के मुताबिक राजस्तान में 62 मरीज में से 14 मरीज ठीक हो गये है ऐसे न्यूज मिले है जो साइद इन सब दवाईयों का कॉंबिनेशन ट्रीटमेंट से ही ठीक होए होंगे ऐसा हो सकता है और कोरोना वाइरस से बचने के लिए गुजरत के जामनगर के एक इंजिनियर ने डिस हो सकता है बोडी के अंदर जो इंफेक्शन लगा होता है उसे यह ठीक नहीं कर सकता है एसा लग रहा है क्यूंकि यह बाहर से सेनिटाइजर करता है लेकिन सरीर के अंदर जो वाइरस है उसे वह निकाल नहीं सकता है तो उसके लिए अभी प्रोपर दवाई बनने का इंतज आईसोलेटेट कोच में तयार किया जा रहा है भारत के लिए बहुत ही बड़ी कुशकबरी है क्योंकि भारत में होस्पिटल बेट की बहुत ही कमी थी जो यह ट्रेने पूरी कर देगी ऐसा लग रहा है दूसरे देशों में फूटुबल मैदानों के होस्पिटल बनाये गया ह लेकिन उससे भी अच्छा ट्रेनों के डिबों का उप्योग करके हम आईसोलेटेट कोच बना सकेंगे तो आपको क्या लगता है इसके बारे में हमें यह दवाई कोरोना वाइरस के लिए उप्योग में लेनी चाहिए या नहीं हमें कॉमेट सेक्शन में जाकर जरूर करते हैं सबसे पहले हम अपना वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करते हैं इसलिए हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भुलिए थैंक्यू फॉर वचिंग जय हिंद वंदे मात्रम